Hey guys, good morning, आज है 17th of December और अभी टाय मेरा 10.40 का So, आज मैं जो स्थोरी देर पहले निम से उटी आज मैं देर से उटी क्योंकि आज मेरा college नहीं है क्योंकि कल ही मेरा exam है खतम इसलिए अभी है मेरा तीन निम का छुटी So, आज मैं आप लोगों के साथ a day in my life video शेयर किनने वाली हूँ तो आज मैं जो भी करूँगी, I am going to share it with you all फिलाल मैं बना रही हूँ चाय, उसके बाद मैं बनाने वाली हूँ यह मतर So guys, मेरा चाय पिना complete हो गया था बहुत ही पहले और अभी बाड़ा बच चुके I am little late because I was talking, so अभी मैं बनाओंगी यह चोले जो मैंने कल भीगो के रखे दे, सारी माटर So, मैं इसे आज सिंपल तरीकी से बनाने वाली हूँ, so मैं इसमें एक प्यास डालूँगी, टामाटर, मिर्च, ग्रीन चिलीज और थोड़ा सा अध्रख अगर आप चाओ तो आप इसमें गार्लिक भी आट कर सकते हो, लेकिन मैं आज इसमें गार्लिक आट नहीं करूंगी, बस इसी से मैं यूज करके मेरा जो आज मतर है मैं उसे बनाओंगी, so चलिए तो मैं अभी यह उनियन को चॉप कर एंप हो, तो आज क्या है की मुझे कहीं बाहर जाने का मन था, अभी मेरा प्रांपी जूका है, मुझे भी उनी जाना आए, लेकिन आज चामकों में हो जा सकते हो तो तब तक के लिए, आज मैं बिल्опас को ये मतरह यः खाना B células मतरहाई के बाद इसके बाद मेरा कुछ कपड़ा मैं उसे भी धोने का लिए हूँ सो फर्स में खाना बना लेते हैं ने तो काम करने के बाद जब भूग लगती है दिमाग काम नहीं करता है सो या फर्स आइवल कोग देन आइवल दू माइन रेस्ट अफ दू गॉक मैंने जो मटर है वो कल ही रात को भी होके रख दिया था और बाइद अवे में इसमें जो नॉर्मल मसाले आते हैं मैं उसे यूज करने वाली हूँ जीरा पाउडर धनिया पाउडर लाल मिच पाउडर और नमक बस यही यूज करने वाली हूँ अगर आपको इसमें देना है गायलिक्स तो अब इसमें लहसुन भी दे सकते हो लेकिन आज मुझे इसमें लहसुन नहीं देना है तो इसलिए मैं सिर्वासिश में अध्रक ही दूँगी तो मैं इसे रफली चॉप करियो टेमेटोस को मॉट्ट जस छोटी से प्रप्लम हो गई है कि मैं बात करते करते भूल गेती कि मुझे यह मटर को उबालना है तो मैं इस मेरे माई से सिर्व कर गया था तो अभी मैं इस मटर को जल्दी से मैं बॉयल होने के लिए रगतूंगी मैं इसे प्रेशर कूकर में तीन से चार सीटी उसके बाद यह थोड़ा सा जब बॉयल हो जाएगा तो मैं मेरा नेक्स प्रॉसस स्टार्ट करूंगी तो चलिए मैं इसे जल्दी से बॉयल करने के लिए रगतूंगी मैं बात करते करते भूल गेती कि मुझे यह मटर को उबालना है तो मैं इतन मेरे माई से सिर्व कर गया तो मैं मेरा नेक्स प्रॉसस स्टार्ट करूंगी तो चलिए मैं इसे जल्दी से बॉयल करने के लिए तो गैज जो मेरा मटर है वो बॉयल हो चुका है और मीनवाइल मैंने जो प्याज है मैंने उसे भी काट लिया यू किन सी यह राफ्ली चॉप्ट ओनियंस राफ्ली चॉ स्टार्ट मुझे पसंद भी नहीं है खाने में स्टार्ट उसका और भी घड़ाब आता है तो इसे क्या होता है कि जब ही मुझे कोई पेस्ट बनाना होता है एदर जिंजर का या कालिक का तो मैं इसे इस ट्रेनर से मैं और इसे कदू कस कर डेती हूँ तो इसे क्या होता है क यह पेस्ट फॉर्म में आ जाता है, तो इससे क्या होगा कि आपको वो जिंजर गालिक यह पूरा आपके मूह में भी नहीं आएगा और इसका टेस्ट खाने का जो स्वाधत है वो भी और भी बढ़ जाएगा, तो इस अल्मोस लाइक पेस्ट तो अगर आप रहते हो घर से कहा तो आप भी इसे एक पर ठ्राइब करना, तो अभी मैं बनाओंगी, तो दाइस मैं जो खाना बनाना है वो कि है कंप्ली तो मैं अभी फेस को स्कॉप करूँगी, तो मैं उसके बाद आपको दिखाते हूं कि मैंने कैसे बनाया है, तो फिर्स के स्कॉप करने से पहले, I will apply, I I will first clean my face, तो इसके लिए I will be using this Avon Natural's Purifying Charcoal Cleanser, तो बिसके लिए एक फेशवाश है, जो कि है चार कोल का प्यूरिफाइंग फेशवाश, I absolutely love this, तो अगर आपो दूसरा बहुत मार्केट में मिल जाएगा, अफोरडबल रेंज के अंदर, लेकिन वो नह जादा अच्छा नहीं होता है, तो इसलिए I thought कि I should give it a try, तो इसलिए I thought कि I should give it a try, तो मैंने इसे पर्चास किया और more than a month I am using it, और इसका जो रिज़र्ट है वो मुझे अच्छा लगता है, as comparing to others, like I have used Ocea's Charcoal Face Wash लेकिन वो मुझे अच्छा नहीं लगा, तो इसलिए I have purchased this, इसका प्राइस है तो 59 लेकिन I have got it for $199, तो यह आपको $199 around मिल जाएगा, अवान का है, आप इसा online से purchase कर सकते हैं तो जो अवान का, मतलब घर से जो business होता है, you can purchase from them also, तो मैंने इसे मेरे एक फ्रेंड से purchase किया था, तो मैं first मैं इसे apply कर रूंगी, और by the way, यह oily skin type person के लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि you can see, यह एक ऐसे creamy form में आता है, तो इसे क्या होते है कि आपका face में जो oil है, वो एक्तम से इसे दोने के पाद चला जाता है, तो as I have oily face, तो I use this, और यह मुझे काफे जादा अच्छा लगता है, यह oil को हटा देता है, लेकिन उतना जादा आपकी skin को dry नहीं करता है, लेकिन I think कि अगर आपका skin है dry, तो यह आपको उना जादा सूट नहीं करेगा, क्योंकि इसका एक टेंडेंसी है कि यह आपके skin को अंदर से खीच सब्सक्राइब, तो मैंने मेरे face को अच्छे से clean कर लिया है with face wash, now I will apply this biotech का tan removal papaya face scrub, यह भी बहुत ही जादा अच्छा है and I I absolutely love it, और इसमें आपको मिल जाएगा 100 gram of product for 142 rupees उसके पर आपको इंस्ट्राइड discount मिल जाएगा, अगर आप इस और आप इसे online से purchase कर तो तब भी आपको discount मिल जाएगा, तो इसमें आपको ऐसे granule मिल जाएगे, इसका granule थोड़ा hard है like apricot, lotus का apricot आता है, यह वैसे ही है, बहुत अच्छा है आपके skin में जो date skin cells है और जो white head और black head है वो एकदम से remove कर देता है, तो इसलिए यह मुझे बहुत ही जादा पसंद है, और यह जो है, यह बड़ा वाला size है और इसे भी आपको छोटे size में मिल जाएगा, अगर आप try करना चाहते हो तो I will suggest कि you go for the smaller one, जो यह है face scrub, so I will suggest कि you give it a try, तो क्या होता है कि scrub जब हम करते है तो हमें हलके हाथों से mild हाथों से करना चाहिए, और अगर आपका skin है बहुत ही जादा extra sensitive, तो you avoid scrubbing with such heart particles, तो आप यूज कर सकते हो जो biotic का papaya का, जो face wash आता है, उसमें भी आपको soft granules मिल जाएगा, तो you can use that as your scrub, I will suggest कि अगर आपका skin होता है, super sensitive, then आपको ये scrub, ऐसे जो heart, मतलब scrub आते है पार्टिकल, you should avoid using that, ने तो इसे आपको skin में हो सकता है problem, तो जब हम करेंगे इसे हलके हाथ से करेंगे, roughly हम इसे एकदम ही नहीं rub करेंगे, ने तो हमारे skin का जो प्लेर होता है, वो बहुत ही जादा इसे एफेक्ट परता है, और scrub, I will suggest कि you do twice a week, maximum thrice, not daily, तो इसे क्या होगा कि, आपकी skin में जो dead skin से जम जाते हैं, या जो white head आते हैं, winter के time, black heads आते हैं, वो एकदम से जाएगा, you can see, here I am removing my white heads, तो आपको यहाँ पर अच्छे से circular motion में आपको अपलाई करना है, so guys, here it is, you can see, मैंने इसे थोड़ा से spicy बेना है, बहुत ही सारे green chilies, और red chili powder देके, क्योंकि मुझे spicy खाना है, बहुत ही पसंद, अगर आप चाहो तो इसमें आप कोरियंडर को जो fresh leaf आता है, उसे भी आप अच्छे से, कट करके इसके उपर दे के खा सकते हैं जो भी टाइम होरा है 5.30 का, तो मैंने दौपैर को 3 बजए नहाँ था, उसके बाद खाना खा कि मैं सौ गए थी, तो अभी जिस्ट कुछ देल पहले मैं उठी, उठने के पाद, अभी मैं ब्लॉक करें फिर से, सौ शायद से मैं अभी थोड़े दिर में कहीं जाओं, तो अगर जाओंगी तो आपको भी दिखाओंगी सो गाइस मैं अभी चट पे टहल रही हूँ, घर पे बैठी थी सुबा से तो अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि शाम का जो यहां का नसारा होता है वो हैं बहुत ही सुन्दर तो चलिए मैं आपका दिखाओंगी तो यह यहां से व्यू दिखता है तो पेसिकली यह जो आप सामने देख रहे हो यह जील है तो यह है हिटको का प्रोजेक्ट और अगर आप उस साइट देखोगे त आपको पूरा राजाराथ दिखता है और यह है यह है यहां का नसारा और अगर आप देखोगे उस साइट तो आपको वो जो लंबी-लंबे बंडिंग जो फॉग में धखी हुई है तो वो है सेक्टर फाइड तो गैस मैं भी रेडी हो चुकी हूं मैं बिजा रही हूं तो म ही जाएंगी बस बावल में जाने वाले हूं तो चलिए यह जो तड़की का डाल आता है तो मैंने इसे सुबा ही भीगो के रख दिया तो तो मैं अभी इसे प्रेशा कुकर में तीन से चार सेटी देने के लिए रख दूंगी तो जब तक यह उबलता है तब तक मैं मेरे प्यास टमाटर मिर्श को अच्छे से काट लूँगी तो आज मैं इसमें दूंगी जिंजर और गालिक टमाटर एंड प्रीन चिली और अनिय कर सकते हो जो हमारे खर में अवल अवल होता है धनिया पाउडर जी या पाउडर आप उसले भी बना सकते हो लेकिन आई थौट कि मैं इसे आज यूज करके देखती हूं कि कैसा स्वाद आता है और यह जब हो जाएगा तो मैं उपर से ग्रिन कोरेंडर लिवस भी आड करू कि उसे स्वाद बहुत ही ज्यादा अच्छा आता है और यह मैं आज एक तरका बनाऊंगी सो चली बनाते है तो तो जाएगा देखती है तो यह मैं आपर पॉछ जूप आपके आपके और आपके प्यास यहां पे जिंजर पेस्ट यहां पे कार्डी काज मैं ने इस पीस में काटा क्योंकि तरके मैं इस पीस में अच्छा लगता है यहां पर आफ चॉप्ट ब्रिंच लिज और इस पीस में आपके आपके यहां उसके बाद मैं एक तरके को इसमें आपके अट करूँगी तो मेरा कडाय करम हो चुका है तो आम उजिंग इस रिफाइन डॉयल मुझे इसमें रिफाइन डॉयल से करना पसंदेने है तो ना वो अबर मैं मस्टर्ड डॉयल से करते हूँ तो गैस मेरा खाना बनाना हो गया है I'm so sorry मैंने camera को ओन किया थे लेकिन I don't know कि वह प्रेसी नहीं हुआ था और जब मैं बना रही थी तो उसका वीडियो नहीं आया so मेरा यह तरका बन के हो चुका है ready you can see यह बहुत ही ज्यादा टेस्टी बना है trust me so guys अभी already सारे नह बच चुका है तो मैं अभी थोड़े दिर में खाइना कहूंगी इसके बाद मैं फिर से movies देखूंगी आज बस आज और कर ली है उसके बाद मंडे से तो college हो जाएगा तो इसले आज भी मेरे late night movie देखने का plan है तो मैं आप लोगों के साथ एक चीज शेयर करना चाहती थी about this chemically straight in hair तो क्या होता है कि मित होता है कि जब आप कोई hair straight करते तो उससे आपका hair का quality खड़ाब हो जाता है लेकिन trust me ऐसा बिल्कुल नहीं है मैंने दो बार करवाया एक पर मैंने 2015 या 2016 ने एक बार करवाया था तो तब जो मैंने करवाया था बहुत ही जादा मेरा hair का quality अच्छा हो गया था राधर अगर वो नॉर्मल था तब से ऐसा मैं इसले कह रहे हूँ क्योंकि जब आप hair को straight करते हो तो you have to maintain a particular routine तो उससे क्या होता है कि आपका जो hair का texture होता है या quality होता है वो maintain रहता है और और भी जादा अच्छा हो जाता है तो इससे यह मेरा personal experience है कि मैं जब hair को straight करवाया था for the first time तो I have to follow a certain routine तो उसकी वज़े से मेरा hair को quality था वो बहुत ही जादा अच्छा हो गया और जो second minute है वो है कि जब आप hair को straight करवाते हो तो उसके लिए जो आपको particular items आपको बजाय में मिलता है like for straight hair, shampoo, serum, marks, conditioner आपको मिलता है तो वो बहुत ही जादा expensive होता है rather than this normal one लेकिन trust me it's my personal experience दोनों में कोई difference नहीं होता है मतलब इनका price का difference इतना जादा रहता है अगर normal shampoo आप 100 ml का आपको 80 rupees में मिलेगा तो 100 ml आपको straight hair के लिए उसको maintain करने के लिए जो आता है so called उसका price होगा 650 और 700 इतना जादा इन दोनों में gap है लेकिन result में कोई भी gap नहीं आपको मिलेगा you can see मैंने मेरा hair को straight करवाया था 5th of September तब से लेकि आज तक मेरा hair जैसे था वैसा ही है मैं नॉर्मल शैंपू इस टाइम यूज करया हूँ लॉयल का जो total repair 5 मैं उसे यूज करया हूँ क्योंकि first time में hair को oil नहीं करती थी since 2015 तो उसकी वेज़े से मेरा hair को बहुत ही जादा थोड़ा rough हो चुका था इसलिए मैं total repair 5 अभी यूज करया हूँ तो मेरा hair का quality अभी पहरे से better हुआ है लेकिन मेरे straightening में उसका कोई भी adverse effect नहीं हुआ है राधर जैसे होना चाहिए वैसा ही है तो इसलिए मैं यह क्या है कि अगर आप hair straight करते हो तो आप सोच रहे होंगी कि आपको वह expensive product यूज करना परेगा in order to maintain your hair लेकिन ऐसा बिल्कुल ही नहीं है यू can use any ordinary shampoo हाँ अच्छे अच्छे ब्रैंड का शैंपू आप यूज करो उसके साथ उसका ही same range का आप conditioner यूज करो तो it will be beneficial for you ऐसा मत करना कि आप एक shampoo यूज कर रहे हो दूसरे company का conditioner यूज करते हो इससे I think हो सकता है कुछ effect लेकिन अगर आप अगी product range का यूज करते हो तो I think कोई आपको effect नहीं मिलेगा It's my personal experience you can see लेकिन मैं जो आता है Serum, so I use Serum OptiCare from Matrix वही है सिर्फ for professional hair तो उसका प्राइस है 545 वह भी बहुत affordable range में आता है 100 ml का product है I think 100 or 150 ml का बहुत ही जादा अच्छ है तो अगर आपको कोई लेना है for your hair तो आप उसे purchase कर सकते हो वह है for chemically straightened hair अगर आपको normal का चाहिए तो normal आपको मिल जाएगा उसका price और भी 100 rupees कम होगा quantity आपको same मिल जाएगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है की ah skagly straight hair की मैं job use करते हूँ वह आप normal hair मैं use नहीं कर सकते So guys that is it for this vlog मैं ये व्लोग को आज यही पेंट करती हूँ अगर आपको ये व्लोग अच्य लगता है तो इसे like करते ना So मैं मिलते हूँ आपसे मेरे next video में Till then take care bye bye करता है